मध्य प्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी के भीतर घमसान रुखने का नाम नहीं ले रहा है कुछ दिन पहले जहां प्रदेश अध्यक्ष पद को लेकर खे में बाजी सामने आई थी वहीं एक भार फिर पार्टी में मदभेद सामने आ रहा है पार्टी के युवा नेता जोतिरादित सिंध्या ने माना है कि पार्टी में मतबेद है और मुख्यमंत्री कमलनाथ को इसे दूर करना चाहिए कि में माज़ने की मुख्यमंत्री के इसे शेयर दोनों पक्षों की बात सुटी चाहिए अब इसका समाहाती को बाती है बहुत मुख्यम से है और बहुत भेनत से है और हम लोग ले 15 साल कडी महनत करकी आज मंद्रेश में एक अग्रस की शाह सलस्ताव हो जाए हम कुछ है मैंने भी नहीं हो जिस आशा रविलाशा के साथ हम सब लोग जाए मैं इसलिये कारे करता हैं सभी ने महनत की तो उस आशा रविलाशा के साथ की हमें थैंधर प्रदेश साबित करते हैं आज अगर परकती होगा नहीं आशा के अदू है और आज अगर ऐसे मद्रीद उठ रहे हैं ये दायत तो होता है कि मंद्रीब दोड़ों वक्षों के पैट रहे हैं सलाम अश्वरा करें उसका समाथ जोतिरादित संध्या ने खोल कर तो नहीं लेकिन उमंग सिंखर के समर्थन में बात तो कहे दी और कह दिया बड़े मेहनत से MP में कॉंग्रेस की सरकार बनाई है छे महिने में ही ये हाल नहीं होना चाहिए सरकार अपने अदम पे अधार पर चाहिए किसी का हश्चेप सरकार भी नहीं पर चाहिए मैं सीधा सीधा कह रहा हूँ कि सरकार को स्वत्त रहोकर कारी मेंना चाहिए वहीं जोती रादेत सिंध्या का यह बयान CM कमलनात दिख विजय सेंग और गुटपाजी करने वाले नेताओं के लिए एक सला है आपस में मत लड़िये अब बिखरे तो सब ख़त निउस्टेस आपस्टेस आपस्टेस